अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? मैं यहाँ ठीक हूँ, आप बताएं आप कैसे हैं? और यहाँ पे सुबह के नाश्ते की तैयारी चल रही है। तो आज मैं नाश्ते में अपने लिए बना रही हूँ बेसन का चीला, तो मैं उसी की प्रिपरेशन कर रही थी यहाँ पे। और यहाँ पे हमारा नाश्ता तैयार हो गया है। इन्होंने खाई थी मक्खन और रोटी और मैंने चीला खाया था। और ये देखिए हूर हुरैन को कितनी मस्ती कर रहे हैं यहाँ पे। और ये वीडियो बाजी ने मुझे भेजी थी तो मुझे बहुत प्यारी लगी, मैं चलो चलो वीडियो में डाल देती हूँ। और मैंने आज दोपहर में बनाए थे आलू। तो आज मेरी कुछ तबीयत ठीक नहीं थी, इसलिए मैंने दिन में कुछ भी शूट नहीं किया। और रात को मैं खड़ी हो गई balushahi बनाने के लिए। बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें इन्हें फ्राई करना है बालूशाहियों को, वरना ये अंदर से कच्ची रह जाती है। बिल्कुल लो फ्लेम पे करना है बिल्कुल। और फिर धीमे धीमे ही फ्राई होके ऊपर की तरफ आ जाती हैं। जब ये ऊपर की तरफ आ जाए तो इन्हें पलट देना है और फिर इसे लो ही फ्लेम पे इसे पकाना है गोल्डन ब्राउन होने तक। मैंने सोचा दिवाली है, चलो कोई sweets की ही रेसिपी शेयर कर देती हूँ। वैसे मुझे कई तरीके की मिठाइयाँ बनानी आती हैं। और यहाँ पे मेरी चाशनी पक रही है। चाशनी को हमें तार वाली नहीं बनाना है, बस नॉर्मल चाशनी बनानी है, जैसे जलेबियों में बनती है। थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए चाशनी जब तक, पर तार नहीं होना चाहिए। तार वाले भी बनाते हैं कितने, लेकिन मैंने तार वाली नहीं बनाई थी, मैंने नॉर्मल बनाई थी। और उसमें थोड़ा सा कलर डाल दिया था मैंने। और चाशनी में कलर डालना ऑप्शनल है, क्योंकि वो पहले से ही ब्राउन कलर की हो जाती है ना, तो उनका कलर वही आ जाता है balushahi वाला जो होता है रेड रेड सा। और तेल में से निकालने के तुरंत बाद ही मैंने इसमें डाल दी, क्योंकि उससे गर्म गर्म होती है ना तो एब्जॉर्ब कर लेती है। और इसे बना के मैंने रख दिए थे, लेकिन इनका जो बीच में जो छेद होता है वो उस कढ़ाई में जाने के बाद इनकी फ्राई होती है ना तो वो छोटा हो जाता है, इसलिए डालने से पहले ना उन्हें अच्छी तरीके से ना फिर फिर से खोल देना चाहिए। और ये balushahi का दूसरा स्लॉट मेरा फ्राई हो रहा है और देखिए कितनी अमेजिंग लग रही है, इनकी लेयर्स भी खुलने लगी है देखिए। और मैंने रेडी होने के बाद balushahi पे लगा दिया है चांदी का वर्क और देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं। और अब मैं टेस्ट करवाऊंगी अपने हस्बैंड से, और उन्हें भी बहुत पसंद आई थी। उन जब जो अपना शॉप से वापस आए तो मैंने उन्हें चखाई, उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आई। और अब हम खाना जा रहे हैं खाना। और आज मैंने बनाए थे आलू कोफ्ते।
ये देखिए इनको, इन्हें पता नहीं है कि मैं इनको शूट कर रही हूँ और ये मोबाइल में लगे हुए हैं। फेस्टिवल्स का सीज़न है तो थोड़ा सा घर डेकोरेट हो जाए। मैंने भी अपने घर को थोड़ी सी डेकोरेट करा है तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। आप बताइएगा कैसा लग रहा है मेरा घर। मैंने थोड़ी सी ही तैयारी करी है, पर मेरा रूम तो, बेडरूम तो मेरा सेट हो गया है, अच्छा लग रहा है। आज ज़्यादा मैं कुछ शूट नहीं कर पाई क्योंकि मुझे फ़ीवर हो रहा था और मेरी तबीयत ख़राब हो रही थी, तो जो भी शूट हुआ है वो मैंने इस व्लॉग में डाल दिया है। मेरी और मेरी फैमिली की तरफ से आप सबको हैप्पी दिवाली और जो भी आपकी ड्रीम्स हों वो पूरी हो जाएं इंशाअल्लाह। और इस वीडियो को मैं यहीं कर रही हूँ and. Like share and subscribe करना ना भूलें। अल्लाह।